डेली बटर ब्रेट खाते खाते मन उल गया हो तो आज कुछ अलग ट्राइ करें ब्रेट सो बहुत इंट्रेस्टी रेस्पी आज मैं लेकर आई हूँ तो वीडियो को लाटत देखिएगा ताकि पूर रेस्पी अच्छे समझ मैं आप भी रेस्पी ट्राइ कर सको बहुत और यहां मैं एक कप दूद ले रही हूँ दूद में हलका नॉर्मल ज्यादा गर्म नहीं हलका सा रून टेंपरेचर वाले मैं यहां दूद ले रही हूँ यह मातरी तीन चीजों से आज ही रेस्पी टाई करेंगे बहुत इंटेस्टी बनती है तो चलिए बनाना κोण बनाना स्टेंगे मैं और यह कृति आया जी को अच्छे से गर्म कर लेंगे तो ध ineff a उत नियुक। ब्रेट को मैं अच्छे से गर्म करूंगी तो सुबह के आप भाग दौर में भी आप इसे ट्राइ कर सकते हो बहुत ही जल्द बन जाती है मातर पाच मिनिट में रेज़ भी बन कर रेडी हो जाएगी और सब को बहुत ही पसंद आएगी बच्चे भी बहुत चाओ से इसे खा लेते हैं तो देखे इस परकार मैं बटर लगाते हुए चार पीसेज को रेडी कर लूँगी तो देखे मैंने यहां चार पीसेज में बटर लगा लिए और इसे एक साइज में इसे एक के एक उपर इसे रख देंगे तो देखिए इस परकार मैंने इसे अच्छे से सजा दिया और इसके अच्छे से दोनों तरब से इसे हलका ब्राउन होने तक सेक लेंगे तो एक तरब हलका से सीख चुका है मैं दूसरे तरब भी सेक लेती हूँ तो देखिए दोनों तरफ से हलका रेड हो चुका है इसके उपर मैं अब दो डालूँगी तो हलके हलके करके मैं यहां दो डालूँगी तो यहां मैं पहले चम्मस से इस परकार डाल देती हूँ आप चाहे तो कब से भी डाल सकते हो लेकिन हलके हलके डाल लिएगा बाहर ये गीरे नहीं तो देखिए इस परकार मैं इसे डाल दूंगे और एक तरफ मैं इसे पलड दूंगे तो देखिए इस परकार इसे अच्छे से पलड देंगे और इधर भी हलके हलके दूड डाल देंगे तो देखिए ये बनकर रेडी हो गया इसके उपर हलका समय यहाँ हनी दे रही हूँ क्योंकि मैंने यहाँ चीनी का इस्तमालना किया है तो इस परकार ये हेली के साथ बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी हो गया तो आप एक बार जरूर ट्राय करिएगा और comment box में comment जरूर करिएगा कि आपको ए रेशपी कैसी लगी तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लैक और चैनल को जरूर सबस्क्राइब करिए साथ ही बेल आइकन को भी जरूर दबा दीजिए जिससे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी तो मिलते हैं ऐसे ही नई रेस्पी के साथ तब तक के लिए बाई बाई